जनपद फिरोजाबाद में कल दोपहर दो बजे से नगर निगम में पार्षद का धरना लगातार जारी है और इस धरने के पीछे क्या क्या मांग है, इसको हम विस्तार पूर्वक आपको बताएँगे।
हमारी मांगे हमारी मांगे नगर निगम की तानाशाही।
फिरोजाबाद में जब भी पार्षद मीटिंग होती है तो महिलाओं को और महिला पार्षदों को बाथरूम के लिए अपने घर जाना पड़ता है। जी हाँ, ऐसा हम नहीं कह रहे, ऐसा नगर निगम के नामित पार्षद का कहना है, क्योंकि अभी तक नगर निगम में पिंक टॉयलेट ही नहीं है। तो फिर महिला पार्षद और महिलाएँ टॉयलेट के लिए कहाँ जाएँ?
महिला टॉयलेट, पिंक टॉयलेट यहाँ पर नगर निगम में।
और महिला टॉयलेट की यहाँ व्यवस्था की जाए, क्योंकि महिला पार्षदों द्वारा पिछले दो सालों से मांग की जा रही है। कार्यकारिणी बैठक में और नॉर्मल बैठक में मांग की जाती है। तो ये बहुत ही शर्मिंदगी की बात है, ये शर्म आनी चाहिए निगम के अधिकारियों को कि महिला पार्षदों के कहने के बावजूद में भी आप एक टॉयलेट नहीं बना पा रहे हैं। इससे ज़्यादा शर्मिंदगी भरी और क्या बात होगी इन लोगों की।
और आपको बता दें, उत्तर प्रदेश की सरकार सबका साथ सबका विकास का नारा देकर काम करने की बात करती है और नगर निगम की मेयर भी इसी नारे का ढोल बजाती फिरती हैं। लेकिन निगम के पार्षद मेयर साहिबा पर कुछ और ही आरोप लगा रहे हैं। क्या आरोप लगा रहे हैं, ये खुद ही सुन लीजिए।
ब्रजेश प्रधान नामित पार्षद हूँ। इन लोगों ने शुरू से मांग की है, इनको गुमराह किया गया और अगर जो कार्य समिति बनती है तो उनका भ्रष्टाचार सारा उजागर हो जाएगा। नगर निगम में कमीशन खोरी चरम सीमा पर है।
सोबरन सिंह दिवाकर है, मैं वार्ड नंबर दस से हूँ, नगला करम सिंह से, और मैं दलित पार्षद हूँ। कमीशन खोरी चल रही है बड़े पैमाने पर, जो माननीय मोदी जी और माननीय योगी जी का सबका साथ सबका विकास, जो निर्माण कार्यों में, सभी कार्यों में ऐसा यहाँ नहीं हो पा रहा है। अभी कम से कम 40 वार्ड ऐसे हैं जहाँ कोई निर्माण कार्य नहीं हो पाए हैं, और यहाँ जो विकास हो रहे हैं चाहे पार्षदों के हो रहे हैं और जाति विशेष पार्षदों के कार्य हो रहे हैं।
हमारे जो भाई बहन पार्षद हैं, कार्य समिति की मांग कर रहे हैं चार साल से लगातार, लेकिन वो कार्य समिति नहीं बन पा रही है। उसके साथ साथ नगर में जो कार्य विकास होना चाहिए, नगर निगम के प्रोटोकॉल के हिसाब से, उस तरह से पूरे शहर में वो विकास नहीं हो पा रहा है। कहीं कहीं हमारे अधिकारी हैं, उनका दबाव मेयर के ऊपर इतना है कि वो अपनी लीपा पोती, अपने कहना चाहिए बिल बनाने के लिए ठेकेदार अपने जो होते हैं पर्सनल, उनके द्वारा टेंडर डलवाते हैं और उनके द्वारा इस तरह के काम करवाते हैं कि लीपा पोती करके वो अपना बिल तैयार करवाते हैं और पैसे का गबन होता है। ये चीज़ें काफ़ी जगह चल रही हैं, इस पर भी हम लोग विरोध कर रहे हैं। और जहाँ जगह ज़रूरत है वहाँ काम नहीं हो पा रहे हैं। गड्ढे हैं कहीं पर, बहुत सी जगह शहर में आज भी कच्ची सड़कें हैं, रोडें हैं, फुटपाथ हैं, नालियों का विकास कार्य नहीं हो पा रहा है, जैसे बहुत सारे इस तरह के कार्य हैं।
और ऐसी कई मांगों को लेकर पार्षदों का धरना दिया जा रहा है। उनका कहना है कि अगर हमारी मांगें नहीं पूरी हुई तो यह धरना इसी तरह बरकरार रहेगा।
नगर निगम की तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। नगर निगम की तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। भ्रष्टाचार।